नमस्कार दोस्तों, european union के अंदर टोटल 27 मेंबर्स हैं। I am sure आपको पता होगा क्योंकि यूके चला गया था, उसके बाद 28 से 27 हो गए थे। और आप इसके मैप को यहाँ पर देख पाओगे, जितने भी कलर्स में आपको दिख रहे होंगे, चाहे पोर्चुगल है, स्पेन है, France, Germany, Luxembourg, Poland, Romania, जितने भी आपको यहाँ पर ये european union का पार्ट है, टोटल 27 मेंबर्स हैं। हाँ, टर्की नहीं है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये भी कलर में है, लेकिन टर्की इसका पार्ट नहीं है, सर्बिया भी नहीं है, ये जो पिंक कलर में है ये इसके नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम एक छोटे से देश की बात कर रहे हैं, वो है आपका switzerland. यहाँ पर आप देख पाओगे ये भी कलर्ड में नहीं है, मतलब switzerland भी european union का पार्ट नहीं है। और राइट साइड में अगर आप देखोगे तो ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री आपको यहां पर दिख रही होगी। फ्रांस हो गया ऊपर, फिर जर्मनी है, ऑस्ट्रिया है, नीचे इटली हो गया, इन सब के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है। तो अगर कोई भी देश लैंड लॉक्ड कंट्री है तो जाहिर सी बात है कि जो आसपास के देश हैं उसके ऊपर काफी हद तक उसको निर्भर करना होता होगा। शिप के माध्यम से कोई भी गुड्स आ रहा है तो उसके लिए यहां पर निर्भर होते होंगे। तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आसपास के जो देश हैं उनके साथ रिलेशंस अच्छे हों। लेकिन पिछले सात वर्षों से एक treaty को लेकर चर्चा हो रही थी। european union काफी हद तक चाहता था कि switzerland इस treaty को साइन कर ले ताकि दोनों के ये हित में हो, लेकिन switzerland ने इस treaty को नकार दिया है। एग्जैक्टली ये treaty है क्या, आखिरकार european union क्यों इतना प्रेशर बना रहा था switzerland के ऊपर, अब यहां पर रिश्ते जो हैं वो क्या और ज्यादा खराब होने वाले हैं, इन सभी चीजों के बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सभी जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू योर एंड्रॉइड फोन। तो एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो वेडनेसडे लास्ट वीक की ही बात है, switzerland ने यहां पर काफी लंबे समय से एक नेगोशिएशन चल रहा था, एक एग्रीमेंट को लेकर ऐसा लग रहा था कि शायद ये एग्रीमेंट अब हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन फाइनली यहां पर switzerland ने कहा है गुड बाय, मतलब european union को कह दिया है कि हम इस एग्रीमेंट में शामिल नहीं होंगे, हमारा जो एग्रीमेंट को लेकर बातचीत चल रही थी european union के साथ अब वो यहां पर खत्म होती है। और उसमें कई सारे मुद्दे हैं, मैं अभी आपको चर्चा करूंगा, बताऊंगा, लेकिन यहां पर कुछ इश्यूज जैसे कि full access for European Union citizens. मैंने आपको क्या बताया अभी कि जो switzerland है वो आपका लैंड लॉक्ड कंट्री है, तो आसपास के देश से भी क्या होता है ना, कई सारे लोग switzerland के अंदर आते हैं, काम करते हैं, ठीक है। आपको पता है european union क्या है एग्जैक्टली? european union एक तरह का एक्सेस देता है, मतलब कि ये एक देश की तरह काम करता है। कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन है, जैसे कि लास्ट टाइम आपको याद होगा हमने चर्चा किया था कि पेटेंट वेवर हो गया, तो पेटेंट, पेटेंट वेवर यूएस डिसाइड किया कि हम देने, हम दे सकते हैं, लेकिन european union के सभी देश जो हैं वो एक साथ एक मिलकर डिसाइड करते हैं कि क्या हमें पेटेंट वेवर देना है कि नहीं वैक्सीन को लेकर, तो वो एक देश की तरह काम करते हैं। तो यहां पर अब क्या है, switzerland तो european union का पार्ट नहीं है, लेकिन उसको बाकी देश के साथ अच्छा से रिलेशन रखना है, तो switzerland के बहुत सारे एग्रीमेंट्स हो रखे हैं, छोटे-छोटे कई सारे एग्रीमेंट्स हो रखे हैं european union के साथ, और european union अब चाहता था कि switzerland को एक ओवरऑल एक बड़ा एग्रीमेंट करना चाहिए ताकि हमें भी उसका फायदा हो। european union का ये ब्लेम लगा, ये ब्लेम कर रहा था switzerland के ऊपर कि switzerland सारे फायदे तो उठा लेता है, जो एक european union के देश को फायदा मिलना चाहिए वो फायदा switzerland को मिल जाता है, लेकिन switzerland को जो नियम कानून फॉलो करने चाहिए european union के अकॉर्डिंगली वो तो फॉलो करता नहीं। इसकी वजह से यहां पर काफी समय से दोनों के बीच में मतभेद देखने को मिल रहा था। अगर हम switzerland और ओवरऑल european union के बारे में बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो Switzerland is the European Union's fourth largest trading partner. एक बहुत बड़ी बात होती है कि पूरे european union के लिए यहां पर जो लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर की बात करें तो चौथे नंबर पर आता है, इतना छोटा सा देश। और यहां पर 14 लाख european union के जो सिटीजन्स हैं वो, वो आपका switzerland के अंदर रहते हैं। मतलब कि छोटे से देश के अंदर european union के अगर हम सिटीजन्स की बात करें तो 14 लाख लोग इस देश के अंदर रहते हैं। और हर रोज मैं आपको बताऊं तो 3.5 लाख लोग जर्मनी से, फ्रांस से, ऑस्ट्रेलिया, इटली, इत-, कई सारे देशों से यहां पर हर रोज आते हैं और वापस चले जाते हैं। ऑब्वियस सी बात है बिजनेस के पर्पस की वजह से। मतलब जो बॉर्डर्स वगैरह है वो एक तरह का ओपन है, मतलब वर्क ये ऐसा लगता है कि ये european union का पार्ट है, लेकिन एक्चुअल में ये european union का पार्ट नहीं है। अगर हम गुड्स एंड सर्विसेज की बात करें तो आप देख सकते हो 2020 में 160 बिलियन यूरोस के जो गुड्स हैं वो यहां पर एक्सपोर्ट किया गया था switzerland के द्वारा european union के अंदर। तो switzerland काफी सारा एक्सपोर्ट करता है european union के अंदर। नेक्स्ट यहां पर अगर आप देखो तो दोनों के बीच में जो रिलेशन है वो 120 सेपरेट treaties के आधार पर चल रही है। छोटे-छोटे अलग बहुत सारे treaties किए हुए हैं आपस में, क्योंकि, अ, जैसा मैंने आपको बताया ये आपका european union का पार्ट नहीं है। और इसी की वजह से जो european union के देश हैं वो फ्रस्ट्रेट हो गए हैं। उनको लगता है कि ये फायदे तो सारे उठा लेते हैं european union के, अ, वाले, लेकिन क्योंकि ये इसके अंदर शामिल नहीं है तो नियम कानून इनको फॉलो नहीं करना पड़ता। और जैसे आपको याद होगा यूके, यूके आपका बाहर हो गया था, ब्रेग्जिट हो गया था उसका, वो european union से बाहर हो गया। तो कुछ वैसा ही केस है कि यूके अब उसका पार्ट नहीं है, मतलब यूके उसका फायदा नहीं उठा पाएगा। सेम उसी प्रकार से switzerland के साथ भी ऐसा होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं था। तो क्वेश्चन ये आ रहा है कि यहां पर एग्रीमेंट की क्या आवश्यकता थी। तो इसको लेकर I hope कि अब आप चीजें समझ गए होंगे कि framework agreement की क्यों आवश्यकता थी। और ज्यादातर european union के द्वारा ही प्रेशर डाला जा रहा था switzerland के ऊपर कि आप एक नया एग्रीमेंट हमारे साथ करो, एक बड़ा एग्रीमेंट करो जिसमें हमारे भी सुविधा हो, हमें भी यहां पर इसका फायदा मिले। जिसमें european union एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज कर रहा था वो है आपका लेबर मार्केट। बेसिकली क्या होता है ना, इस मैप में अगर आप देखोगे तो switzerland ऐसा नहीं है कि सभी लोगों को अलाउ कर देता है, फ्रांस से, जर्मनी से, ऑस्ट्रेलिया, इटली या फिर कहीं से भी कि आराम से आप लोग आके switzerland के अंदर काम कर सकते हो। अब देखना, हम भारत के अंदर बैठकर या फिर कहीं पर भी लोगों को लगेगा अरे सब कुछ वहां पर ठीक चल रहा है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। switzerland के भी अंदर आप देखोगे तो लोग, लोग वहां पर गुस्सा है, नाराज हैं कि बहुत सारे लोग बाहर से आ जाते हैं और यहां पर नौकरी करने लगते हैं और जो लोकल हैं उनको नौकरी नहीं मिल पाती।
इसकी वजह से यहां पर switzerland में लोग इतना ज्यादा प्रेफर नहीं करते कि european union के जो सिटीजन्स हैं वो इसके अंदर आए। लेकिन european union क्या चाहता है कि जब आप हमारे सारे फायदे उठाते हो तो आप हमें मार्केट एक्सेस दो ना, हम भी तो यहां पर आकर काम करना चाहते हैं, हेल्थ सेक्टर को लेकर, एजुकेशन सेक्टर को लेकर, रिसर्च को लेकर। लेकिन फाइनली जो switzerland है वो कह रहा है कि नहीं, हम इसमें रेडी नहीं होंगे। अब ये जो पूरा टॉक है मैं आपको बता दूं 2014 से स्टार्ट हो गया था, सात साल पहले से इसके ऊपर बातचीत चल रही है और 2016 में तो और ज्यादा यहां पर बातचीत तेज हो गई थी, स्पेशली इसलिए क्योंकि ब्रेग्जिट हो गया था। तो अब लग रहा था कि अब switzerland को भी एक एग्रीमेंट कर लेना चाहिए अच्छा सा european union के साथ। और इन सारी चीजों को देखते हुए मैं आपको बता दूं 2018 में एक प्रॉपर ड्राफ्ट भी आ गया था, मतलब एग्रीमेंट के पहले होता है ना जस्ट एक ड्राफ्ट निकाल दो और ये फाइनली अप्रूव हो जाएगा, तो ड्राफ्ट भी आ चुका था, सब कुछ हो चुका था। लेकिन switzerland की सरकार ने कहा कि मुझे आप थोड़ा सा और समय दो, हम कंसल्ट करना चाहते हैं डोमेस्टिकली अपने एक्सपर्ट्स के साथ मिलकर। लेकिन अब वो समय जो है वो पूरा निकल गया है और जो टॉक्स हैं इतने लंबे समय से वो अब यहां पर फेल हो गई हैं। और इसका जो सबसे बड़ा मुद्दा है मैंने आपको क्या बताया, वो है आपका लेबर मार्केट। european union कह रहा है कि हमें लेबर मार्केट का एक्सेस चाहिए, हम चाहते हैं कि european union के सिटीजन्स switzerland के अंदर आकर जब चाहें काम कर सकते हैं, जब चाहें बाहर जा सकते हैं। लेकिन switzerland के अंदर मैं आपको बता दूं वहां पर बहुत ही कंटेंशियस इशू है। 2014 में एक रेफरेंडम भी लाया गया था switzerland के अंदर जिसका नाम है स्टॉप मास माइग्रेशन, जिसके अंदर बोला जा रहा था कि european union के जो सिटीजन्स हैं उनको हम switzerland के अंदर अलाउ नहीं करेंगे। और वहां की जो पॉलिटिकल ओपोनेंट पार्टी है उन्होंने भी क्रिटिसाइज किया था, ये जो 2018 वाला ड्राफ्ट था उन्होंने भी क्रिटिसाइज किया कि ये ड्राफ्ट सही नहीं है, हम इसको लागू नहीं होने देंगे। और कैसिस, कैसिस बेसिकली वहां के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनका यहां पर बयान आया कि सोशल पीस को मेंटेन करने के लिए, बैलेंस बनाने के लिए हम इस treaty को अभी के लिए ज्वाइन नहीं करेंगे। अब यहां पर रिएक्शंस की बात करें, जैसा मैं बता रहा था कि ऑब्वियस सी बात है, क्या european union खुश होगा इससे? नहीं खुश होगा। तो यहां पर european union के एग्जीक्यूटिव जो कमीशन है उनके द्वारा यहां पर रिबक आया है, एक स्टेटमेंट आया है और बोला है कि switzerland ने ये जो डिसीजन लिया है वो यूनिलैटरल है, ये दोनों के सहमति से नहीं हुआ है, हम इस सारी चीजों को केयरफुली एनालाइज करेंगे। और जो 120 ट्रीटीज हैं दोनों देश के बीच में, वो बहुत सारे ट्रीटीज अब जल्दी एक्सपायर करने वाले हैं, तो हो सकता है अब यहां पर european union उसको एक्सटेंड नहीं करेगा। मतलब switzerland को जो बेनिफिट मिलता था अभी तक वो शायद अब switzerland के बेनिफिट्स खत्म होते जाएंगे। और यहां पर जो switzerland के फॉरेन मिनिस्टर हैं उनका बयान आया है कि देखिए हम यहां पर कॉपरेट करना चाहते हैं, हम भी चाहते हैं कि इक्वल पार्टनर्स की तरह रहें, लेकिन अभी के लिए ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। तो I hope कि ये जो पूरा मुद्दा है switzerland european union के बीच को लेकर आपको हर एक चीज समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। switzerland के अंदर आप क्या मुझे बता सकते हो कौन सी रिवर फ्लो करती है? बहुत सारे अलग-अलग नाम से रिवर हैं यूरोप के अंदर, आप देखोगे तो कौन सी रिवर फ्लो करती है switzerland के अंदर? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी पीडीएफ चाहिए कोई भी सोशल मीडिया पर आप मुझसे यहां पर जुड़ सकते हैं। और इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहते हैं, कोई भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड करिए। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.